सभी को नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो बच्चे अक्सर सवाल पूछते हैं, सर जब भी इंग्लिश में कुछ लिखने लगते हैं तो स्पेलिंग में बहुत ज़्यादा गलतियाँ हो जाती है। लिखने से पहले हमको लगता है कि स्पेलिंग हमको पता है, लेकिन जब लिखने लगते हैं तो कन्फ्यूज़न हो जाती है कि लग रहा है कि मैं सही लिख रहा हूँ लेकिन गलत लिख रहा होता हूँ। तो इस चीज़ को हम कैसे टैकल करें? तो एक काम करते हैं, एक इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज से इस क्लास की शुरुआत करते हैं। आपके सामने कुछ वर्ड्स आएंगे, डेली लाइफ के वर्ड्स हैं, आम बोलचाल की भाषा में यूज़ होते हैं। आपने बताना है कि उनमें से कौन से वर्ड की स्पेलिंग जो है वो गलत है, ठीक है। और ऐसे ही वर्ड्स मैं यूज़ कर रहा हूँ जिनकी स्पेलिंग्स में बच्चों को अक्सर दिक्कत आती है। तो वन बाय वन वर्ड आ रहे हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। आप एक काम कीजिए, वीडियो को फटाफट से पोज कीजिए और इन पांचों वर्ड्स की स्पेलिंग बताने की कोशिश कीजिए। ओकेजनल, ग्रेटफुल, वैक्यूम, एम्बेरस और डायनासोर, ठीक है जी। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। कुछ के स्पेलिंग गलत बताई होगी, शायद कुछ की सही भी बताई होगी। तो आपकी नॉलेज के लिए मैं बता दूं कि इनमें से एक भी वर्ड की स्पेलिंग गलत नहीं है। मैंने जानबूझ के आपको ये वर्ड्स दिए थे, ऐसे वर्ड्स जिनके स्पेलिंग्स में बच्चों को अक्सर दिक्कत रहती है, तो जानबूझ के मैंने आपको ऐसे वर्ड दिए ताकि आप कंफ्यूज हो जाओ। हो सकता है आपने वैक्यूम की स्पेलिंग गलत बता दी हो, डबल सी कर दिया हो, एम्बेरस को कुछ छेड़ दिया हो, डायनासोर को आगे पीछे कर दिया हो कुछ, है ना। तो लेकिन ये सारे के सारे सही हैं। अब मुद्दा ये नहीं है कि आप में से कितनों ने सही जवाब दिया, कितनों ने गलत जवाब दिया। मुद्दा ये है कि हमें पता होने के बावजूद भी, बेसिक शब्दों की स्पेलिंग पता होने के बावजूद भी कॉन्फिडेंस नहीं आता कि मैं सही भी लिख रहा हूँ कि नहीं लिख रहा हूँ। और कॉन्फिडेंस ना होने के बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन जो सबसे कॉमन फैक्टर आज के टाइम पे है, जो सबके साथ है, वो ये है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। क्या होता है सर ये? कभी फ़ोन के कीबोर्ड से हम कुछ टाइप करने की कोशिश करते हैं तो आप आपको कोई वर्ड नहीं पता है, तो आप कुछ भी उल्टा पुल्टा उसी से वर्ड से मिलता जुलता कुछ टाइप भी कर देंगे तो वो वर्ड सजेस्ट करने लग जाता है ऊपर ऑटो करेक्ट के अंदर। या फिर अगर आपको मान लो वर्ड के शुरू के इनिशियल्स जो होते हैं, मतलब शुरू के एक दो लेटर बताएं आपको, आप वो टाइप करिए तो पूरा का पूरा वर्ड सजेस्ट होने लग जाता है। जैसे कि आप अन यू एन एस सी लिखो तो अपने आप ही जो जो इससे रिलेटेड वर्ड्स हैं सजेस्ट करने लग जाएगा। अनस्केथेड हैं और अनस्क्रूपुलस है। ऐसी ई एक्स सी यू लिखा तो एक्सयूबरेंस सजेस्ट करने लग जाएगा। पी ई आर एन लिखोगे तो पर्नीशियस सजेस्ट करने लग जाएगा। तो ये सब की सब क्या है? ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। अब देखो, वैसे तो लग रहा होगा बड़ी सही चीज़ है, है ना, और सही भी है, टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी हमारे फ़ायदे के लिए होती है, लेकिन उनके लिए नहीं है जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जो एक्चुअल में लैंग्वेज को अच्छा करना चाहते हैं। क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम नहीं आएगी, वहाँ पे काम आएगी ह्यूमन इंटेलिजेंस। क्यों भाई? क्योंकि Descriptive Paper आता है, वहाँ पे लिखनी भी होती है इंग्लिश, स्पेलिंग एरर्स वाले क्वेश्चंस आते हैं, तो ये टेक्नोलॉजी का तो वहाँ कोई यूज़ होने वाला है नहीं। तो एक काम करते हैं, बिल्कुल प्रैक्टिकल और जेन्युइन टिप्स सीखते हैं हम आज कि स्पेलिंग के एरर्स को कैसे हम लोग ठीक करें, ठीक है जी।
तो वन बाय वन सबके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले मोबाइल रिलेटेड टिप को ही एक बार देख लेते हैं। तो अभी हमने बात की थी ऑटो करेक्ट की, तो आप सबसे पहले एक काम कीजिए, उसको पहले ऑफ कर दीजिए। मोबाइल की सेटिंग में जाइए, चाहे आपके वो मोबाइल में हो, लैपटॉप में हो, हर जगह से ऑटो करेक्ट को एक काम कर दीजिए, आप ऑफ कर दीजिए। उससे क्या होगा, आप गलत वर्ड को लिखना ही छोड़ देंगे। या तो आपको जो स्पेलिंग आती है वही वर्ड का यूज़ करेंगे, और अगर नहीं आती है तो आप नहीं लिखेंगे उससे, क्योंकि आपकी गलत लिखने की जो आदत है उसको छोड़ना है, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है ना कि हम जब लिखने की कोशिश करते हैं और ऑटो करेक्ट जब सजेस्ट कर देता है तो आलस आ जाती है, हम चेक भी नहीं करते हैं जाके बाद में। तो ऐसे केसेस में आप चेक भी करोगे, मतलब आपको कोई वर्ड लिखना है और आपको स्पेलिंग नहीं आ रही और ऑटो करेक्ट भी उसको सजेस्ट नहीं कर रहा है, तब आप जाके उसे चेक करने की आदत डालोगे, और वो बहुत अच्छी चीज़ है। जितना चेक करोगे शब्दों को अपने आप ही वो इम्प्रूव होने लगेगी। तो सबसे पहला काम ऑटो करेक्ट को ऑफ कर दें। दूसरा पॉइंट ये है कि शब्दों को ब्रेक डाउन कर दे, तोड़ दे। मतलब मैंने बहुत बार देखा, इवन मैं भी पहले करता था, सच बताऊं तो, शब्दों को प्रोनाउंसिएशन के अकॉर्डिंग याद कर लेता था। मतलब आ, अगर आप किसी भी शब्द को उसकी प्रोनाउंसिएशन के अकॉर्डिंग याद करोगे तो स्पेलिंग में भयंकर गलती हो सकती है। वो कैसे? जैसे आपके सामने एक वर्ड है डायनासोर, अब इसको बोल के देखो, डायनासोर, डायना ऐसे ही बोलते हैं। तो जब बोलते हैं तो बच्चे को लगता है डायना, D A I, D Y, है ना, डी वाई आई ऐसा कुछ करके होगा, लेकिन लिखने में तो डीनोसोर जैसा लग रहा है ये। तो आप प्रोनाउंसिएशन पे मत जाइए, आप शब्दों को तोड़ तोड़ के याद कीजिए। मतलब दो पार्ट में ब्रेक कर लो, डीनो को एक पार्ट में ले जाओ, सोर को एक पार्ट में ले जाओ, dino plus saur, D I N O S A U R. तो कोई भी आपको भारी भरकम शब्द लगता है तो प्रोनाउंसिएशन से ना करें, उसको तोड़ ले। जैसे बिजनेस है, अब अब बिजनेस में बिज, बी के बाद आई की फील आती है, बिजनेस। लेकिन इसकी अगर आप इसको बढ़ो, अगर इसकी प्रोनाउंसिएशन के अकॉर्डिंग करने लग जाओगे तो, तो बिजीनेस होना चाहिए, लेकिन ये तो बिजनेस है। तो मैं वही बोलना चाह रहा हूँ कि अगर प्रोनाउंसिएशन से करोगे तो गलत हो सकता है। तो शब्दों को तोड़ लो, बी यू एस आई को अलग कर लो, एन ई डबल एस को अलग कर लो, दो पार्ट्स में याद करो। ऐसे ही अगर आप प्रोनाउंसिएशन में जाओगे, जिसको नहीं पता वो सबटल भी बोल सकता है, इसे सबटल भी बोल सकता है, लेकिन ये सबटल नहीं है, सटल है। अब सटल में तो बी साइलेंट होता है, तो क्या बी लिखोगे ही नहीं क्या? नहीं ना। तो आप क्या कर सकते हैं, आप शब्दों को तोड़िए, एस यू बी एक पार्ट में, टी एल ई एक पार्ट में। ऐसे ही ऑनर आपके सामने, हॉनर नहीं ऑनर है, तो एच ओ एन एक साइड, ओ यू आर एक साइड। तो कोशिश कीजिए कि प्रोनाउंसिएशन से ना करें, शब्दों को ब्रेक डाउन करें। यस और नो? ये सबसे इंपॉर्टेंट टिप है, मैं भी यूज़ करता हूँ। Speak aloud words with double letters. कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके अंदर डबल लेटर्स आते हैं और अक्सर वही कंफ्यूज करते हैं, किस में डबल आर आएगा, किस में डबल पी आएगा, किस में डबल एस आएगा, किस में डबल एन आएगा, है ना, बहुत कंफ्यूजन होती है। तो ऐसे जब भी आपको शब्द दिखे ना तो आप बोल बोल के याद करें उसे। जैसे टुमारो में डबल आर आता है तो आपको पता है और कोई डबल लेटर आपने नहीं बनाना है। कभी बच्चे एम को भी डबल बना देते हैं, टी ओ डबल एम कर देते हैं, तो डबल आर आता है। बोले टुमारो में डबल आर आता है, जब भी लिखें, दस बार लिखे, पाँच बार लिखे, कैसे भी लिखे, कहीं पे भी लिखे, बोल के लिखे उसे। टुमारो में डबल आर आता है, एम्बेरस में डबल आर डबल एस आता है, ठीक है, डिसअपॉइंटमेंट में डबल पी आता है, बिगनिंग में डबल एन आता है। इससे क्या होगा, जब आप बोलते हैं ना तो कहीं ना कहीं उस शब्द के ऊपर आपकी एनर्जी बढ़ जाती है। और अगली बार जब भी आप उस वर्ड को लिखने की भी कोशिश करते हैं ना, तो वो अपने आप दिमाग में वो घंटी बजने लगती है। टुमारो में डबल आर आता है, एम्बेरस में डबल आर डबल एस आता है, डिसअपॉइंट में डबल पी आता है। तो अपने आप ही वो मतलब मेरे साथ तो होता है कि जब मैं बोल, मैं आपको सारी प्रैक्टिकल टिप्स ही बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कुछ रटी रटाई बातें, कुछ किताबी ज्ञान आपको दे दिया। जो चीज़ हेल्पफुल है, जो मेरे ऊपर इंप्लीमेंट हुई है, मुझे लगता है कि मुझे उससे इंप्रूवमेंट मिली है, मैं वही आपको बता रहा हूँ, तो डेफिनेटली आपकी हेल्प करेगी। ठीक है जी। जैसे इन शब्दों में बड़ी कंफ्यूजन होती है आई ई वालों में और ई आई वालों में, है ना। तो आप क्या कर सकते हैं, राइमिंग में याद कर सकते हैं। अचीव और बिलीव को एक साथ याद कर लिया, मतलब जब भी अचीव बोलें तो बिलीव भी साथ में लेके आए उस शब्द को, मतलब आपको याद रहेगा। अच्छा अचीव लिखना तो उसकी स्पेलिंग क्या थी, अचीव को आपने राइम किया था बिलीव से। अच्छा बिलीव में भी आई ई होता है और अचीव में भी आई ई होता है, यस और नो। ऐसे ही कंसीव डिसीव, मतलब जो एक जैसे हैं, जैसे इसमें आप देखो आई ई आई है और इसमें भी ई आई है, तो कंसीव डिसीव को एक साथ याद कर ले, अचीव बिलीव को एक साथ याद कर ले। ऐसी जो एक जैसे दिखने वाले हैं उनको एक साइड रख ले और जो दूसरे दिखने वाले हैं उनको दूसरी साइड रख ले। तो राइमिंग में भी याद करेंगे या बोल बोल के भी आप याद करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। तो ये काफ़ी प्रैक्टिकल टिप मुझे लगती है और मैं बहुत इंप्लीमेंट करता हूँ आज भी इसे। ठीक है, कोशिश करता हूँ मैं शब्दों को एक ग्रुप में डाल दूँ जिनकी स्पेलिंग एक जैसी होती है। तो ऐसे आप इस ग्रुप में और भी वर्ड्स डाल सकते हैं जिसमें आई और ई होता है, और इस वाले ग्रुप में आप और भी वर्ड्स डाल सकते हैं जिसमें ई और आई होता है। तो आप एक बोलेंगे तो दूसरा भी याद आएगा, तीसरा भी याद आएगा, तो ध्यान आएगा अच्छा इन सब में तो ई आई होता है, अच्छा इन सब में तो आई ई होता है। आई होप पॉइंट समझ में आ रहा है। उसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, do not assume anything. हम बहुत बार एज्यूम भी करते हैं। एज्यूम का मतलब क्या है, जैसे रिपीट एक वर्ड है, इसकी स्पेलिंग है R E P E A T. अब इससे जो बना एक वर्ड है रिपीटेशन, तो बच्चे को लगता है अगर रिपीट में R E P E A T है ना, तो रिपीटेशन में बस आगे आई ओ एन तो लगाना है, रिपीट ऐसे का ऐसा लिख दो, आगे आई ओ एन लगा दो, लेकिन ऐसा नहीं है। रिपीटेशन की स्पेलिंग बिल्कुल डिफरेंट है, R E P E T I T I O N है। अब यहाँ पे तो R E P E A T है, इधर तो पी ई ए टी है ही नहीं। तो बच्चे जनरली एज्यूम भी कर लेते हैं। एज्यूम नहीं करना है आपने कि अगर एक वर्ड की स्पेलिंग ये है तो उससे बने या मिलते जुलते जितने भी वर्ड्स होंगे उसमें भी वो सेम ही लेटर आएंगे, ऐसा नहीं है दोस्त। जैसे अब ग्रेट है, जी आर ई ए टी, अब इसका ग्रेटफुल एक वर्ड देखोगे आप तो ग्रेटफुल में जी आर ई ए टी है ही नहीं, जी आर ए टी ई है। अब होगी ना दिक्कत ये, तो एज्यूम कुछ ना करें। डिफाइन है, डेफिनेशन लिखोगे तो ई गायब हो गया। फोर है, F O you are, forty लिखोगे तो यू आता ही नहीं है, F O R T Y होता है। तो सजेशन ये है दोस्त, कुछ भी अपनी तरफ से गेस ना करें। और अब आता है आज की वीडियो का सबसे क्रूशियल पॉइंट, और वो है ब्रिटिश वर्सेस अमेरिकन। अब इन दोनों के बीच में बच्चों को इतनी दिक्कत है, इससे ज़्यादा दिक्कत मैंने किसी चीज़ में नहीं देखी है स्टूडेंट्स को, इवन मुझे भी होती थी। मैं वो सारी चीज़ों के बारे में बात करूंगा जिन चीज़ों से मैं जूझता था, ठीक है।
ब्रिटिश वर्सेस अमेरिकन। मतलब मैंने कई लोगों को देखा है, आसपास भी देखा है, क्लास में भी, मैं ऑफलाइन में भी देखता था, कुछ बच्चे ना क्या करते थे, शेड्यूल को ना स्केड्यूल बोलते थे और उनको लगता था कि शेड्यूल पुरानी कोई चीज़ है और स्केड्यूल मतलब ऐसा लगेगा हाई फाई अंग्रेजी जानता है लड़का अपना, है ना। ऐसी एजुकेशन नहीं बोलते, एडुकेशन बोलते। एडुकेशन एडुकेटर बोलेंगे तो कूल लगेंगे, नहीं ऑफन नहीं बोलेंगे तो ऑफ्टन बोलेंगे तो ज़्यादा कूल लगेंगे। भाई ये सब ब्रिटिश और अमेरिकन के डिफरेंस है। इसका मतलब ये नहीं है कि एजु आपका ये शेड्यूल जो है वो गलत है और स्केड्यूल जो है वो सही है, या ऑफन आपका गलत है ऑफ्टन आपका सही है। और एजुकेशन की बात करूं तो एडुकेशन तो कोई वर्ड ही नहीं है ना ब्रिटिश में ना अमेरिकन में है। एडुकेशन एडुकेटर तो कोई वर्ड ही नहीं है भाई। स्केड्यूल और शेड्यूल तो फिर भी एग्जिस्ट करता है, ऑफन ऑफ्टन तो फिर भी एग्जिस्ट करता है, लेकिन एडुकेटर तो कुछ है ही नहीं। और लोग इसको ब्रिटिश और अमेरिकन के नाम दे के वही धड़ल्ले से चला रहे हैं। तो खैर अभी हम प्रोनाउंसिएशन की बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम स्पेलिंग एरर की बात कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो जिनकी स्पेलिंग की बात करें तो ब्रिटिश में अलग तरीके से यूज़ होती है, अमेरिकन में अलग तरीके से यूज़ होती है। प्रोनाउंसिएशन की बात किसी और वीडियो में करेंगे, अभी स्पेलिंग पे स्टिक करते हैं। तो देखते हैं भाई। अच्छा वैसे इन दोनों में से सही कौन सी होती है, ब्रिटिश या अमेरिकन? तो देखो वैसे तो अब आप सोचोगे भारत देश है तो भारत देश में अंग्रेज़ों ने राज किया था, हमें गुलाम बनाया था, तो भाई वहाँ पे वो अपनी भाषा छोड़ गए हैं, तो अंग्रेज मतलब वो इंग्लैंड वाले, ब्रिटिश तो मतलब ब्रिटिश इंग्लिश फॉलो होनी चाहिए। कुछ बच्चे ऐसा सोच लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है भाई। एक्चुअल में ब्रिटिशर्स ने अमेरिका को भी कॉलोनाइज़ किया था, तो कहने का मतलब जो लैंग्वेज है वो ब्रिटिश लोग अमेरिका में लेके आए थे, तो अमेरिका में बाद में आई है, पहले ब्रिटिश वालों की थी लैंग्वेज। ओरिजिनल जो है ओरिजिनेट जहाँ से हुई है, मतलब कहते हैं as far as I am concern, जितना मैंने पढ़ा है कि ब्रिटिश वाली ही ओरिजिनल है, अमेरिका वाली नहीं है। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है कि आप अमेरिका वाली को गलत कर दोगे या ब्रिटिश वाली को सही कर दोगे। ऑल्दो इंडिया में हम ब्रिटिश इंग्लिश को फॉलो करते हैं, इंडिया में तो इंडियन इंग्लिश भी है, है ना, ब्रिटिश है, अमेरिकन है और इंडियन इंग्लिश भी, वो वाली नहीं कि बेबी यू क्या करेंगे, है ना, मी खाना खाएंगे, बेबी निन्नू आएंग, गुड निन्नू, वो वाली नहीं भाई, वो तो लव की भाषा है ना, love is also a language. उसको फिर किसी और दिन सीखेंगे, सिखाऊंगा वो भी, डोंट वरी डोंट वरी सिखाऊंगा, लेकिन अभी अभी अंग्रेजी सीख लेते हैं, ठीक है। जैसे इंडियन इंग्लिश के मैं एग्जांपल दूं तो जैसे इंडियंस बोलते हैं एक्सेलरेटर, अमेरिकन बोलते हैं गैस पेडल, और ब्रिटिश बोलते हैं एक्सेलरेटर, वही सेम चीज़, वो रेस देते हैं जो, या गाड़ी में पंजा दबाते हैं जो, ठीक है। ऐसे ही हम लोग बोलते हैं फुटपाथ, अमेरिका वाले बोलते हैं साइड वॉक और ब्रिटिश वाले बोलते हैं पेवमेंट। ऐसे ही रबड़ हम लोग यूज़ करते थे, है ना, कुछ स्कूल के बच्चे बाहर से आते थे, मतलब कहीं से दूसरे स्कूल से आया हुआ बच्चा कोई इरेजर बोल रहा, हम सोचते थे यार हाई फाई लड़का यार ये, है ना, सेम ही चीज़ है। और ब्रिटिश में इरेजर रबड़ दोनों साथ बोलते हैं। ऐसे ही फिंगर चिप्स हैं, वो आलू फिंगर चिप्स खाते हैं, ये फ्रेंच फ्राइज बोल रहे हैं उन्हें, और ब्रिटिश वाले चिप्स ही बोल रहे हैं। तो ऐसे इंडियन इंग्लिश भी है, वो यू क्या करेंगे गुड नीनू वाली नहीं, वो अलग है, ठीक है, वो तो बता ही दिया मैंने कौन सी है। इंडियन इंग्लिश भी है, ठीक है, ऐसे वर्ड जो हैं जो इंडियन सब कॉन्टेक्स्ट में यूज़ होते हैं, लेकिन हमें वो नहीं सीखने, हमें हमें अभी ब्रिटिश और अमेरिकन वाले जो स्पेलिंग है उनको देखना है, क्योंकि बच्चों को लगता है कि ये सही है और ये गलत है, जबकि दोनों ही सही होती हैं, और ब्रिटिश और अमेरिकन का बस डिफरेंस होता है उसके अंदर।
जैसे कि सबसे पहले कलर की स्पेलिंग देखो, बचपन से हम ये बोलते आते थे C O L O U R, जैसे जैसे बड़े हुए सुनते आए सी ओ एल ओ आर, हम सोचते यू का गया, तो मुझे खुद ऐसे लगता था पर्सनली कि सी ओ एल ओ आर लिखेंगे तो कूल लगेंगे, लेकिन फिर जब पढ़ना पढ़ने लगे तो धीरे धीरे एहसास हुआ भाई ब्रिटिश और अमेरिकन का फ़र्क है। तो जितने भी ये फेवरेट में जैसे यू होता है, फ्लेवर में है, ह्यूमर में है, लेबर में है, ये यू वाले ब्रिटिश हैं, अमेरिकन वाले बिना यू वाले हैं, दोनों ही सही हैं। ऑल्दो मैंने बता दिया ब्रिटिश वाले हम लोग फॉलो करते हैं, ठीक है। आपके एग्जामिनेशन में इससे रिलेटेड आपको देखने को नहीं मिलेगा, डिस्क्रिप्टिव में आपको मदद मिल सकती है, ठीक है। कोशिश करें कि ब्रिटिश वाली ही लिखें। ऐसे ही अपोलोजाइज में जेड ई बी होता है, एस ई बी होता है, दोनों सही है। ब्रिटिश में दोनों यूज़ हो रहे हैं और अमेरिकन में सिर्फ जेड यूज़ होता है, लेकिन ब्रिटिश में दोनों यूज़ हो रहे हैं। ऐसे ऑर्गेनाइज में है ना, रिकॉग्नाइज में दोनों यूज़ हो रहे हैं। अब वैसे तो सच बताऊं मैं आपको, पहले एस ई ही यूज़ होता था ब्रिटिश में, एस ई होता था, एस ई होता था, लेकिन अब आपको पता है अमेरिका वालों की इतनी सुपरमेसी है भाई, सुपर पावर है, तो कुछ कुछ वर्ड्स जो अमेरिका में ही यूज़ होते थे ब्रिटिश वाले भी उनको फॉलो करने लगे हैं। इस वजह से आप देख रहे हैं कि जेड ई बी आपको दिख रहा है, जेड ई बी दिख रहा है आपको, अदरवाइज एस ई ही होता था पहले। ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड है। सेंटर, अब सेंटर में आप देखते हैं आर ई, इधर देखते हैं ई आर। मीटर की स्पेलिंग में हम बहुत बार सोचते हैं ऐसे शब्दों के बारे में कि कौन सी सही है कौन सी गलत है, दोनों ही सही हैं, बस अपना अपना कॉन्टेक्स्ट अलग होता है, ठीक है। और दूसरी बात, ऐसा नहीं होता कि ब्रिटिश इंग्लिश अलग है अमेरिकन इंग्लिश अलग है, इंग्लिश इंग्लिश है, बस कल्चरल डिफरेंस है, है ना। इंग्लिश इंग्लिश ही होती है भाई, एक जगह पे बोली जा रही है तो ब्रिटिश कह दिया, दूसरी जगह पे बोली जा रही है तो अमेरिकन कह। हिंदी में भी तो होता है, हम लोग कहते हैं कि मैं जा रहा हूँ, कुछ लोग कहते हैं हम जा रहे हैं, वो हम में वो एक ही इंसान की बात कर रहा है लेकिन मीनिंग तो वही है। तो ऐसे ही मीनिंग एक ही होता है, बस आपको ये देखना होता है कि आपके कल्चर में कौन सी फॉलो की जाती है। अब जैसे ब्रिटिश और अमेरिकन में ये सी और एस वाला भी बड़ा चक्कर चलता है कि भाई डिफेंस भी सही है, डिफेंस भी सही है, ये अमेरिकन है और ये ब्रिटिश है, मतलब ये यूएस है और ये यूके है, ठीक है। ऐसी ऑफेंस की स्पेलिंग भी सी के ठीक है दोनों की दोनों, प्रिटेंस की भी ठीक है, प्रिटेंस का मतलब दिखावा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर सी और एस वाला जो डिफरेंस होता है वो ब्रिटिश और अमेरिकन का होता है। जैसे यहाँ देखो, अब ये ब्रिटिश और अमेरिकन का डिफरेंस नहीं है, ये वर्ब और नाउन का डिफरेंस है, ये नाउन है और ये वर्ब है, दोनों ठीक है। अब ये अब मैं वही बोलना चाह रहा हूँ, हर जगह ब्रिटिश अमेरिकन नहीं है। एडवाइस और एडवाइज में एडवाइस का मतलब होता है सलाह और एडवाइस का मतलब होता है सलाह देना। ये नाउन है मतलब एक्शन है और ये वर्ब है, एक्शन का नाम है। समझ में आया क्या? पक्का? ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड हैं नाउन और वर्ब वाले, बच्चे कंफ्यूज कर लेते हैं ना, इसलिए बताने पड़ रहे हैं। ये प्रैक्टिस है practice, prophecy prophecy, device device, है ना। प्रोफेसी भविष्यवाणी और ये भविष्यवाणी करना, डिवाइस कोई उपकरण और डिवाइस का मतलब किसी चीज़ को प्लान करना। तो ध्यान रखिएगा हर सी और एस वाले का जो डिफरेंस है वो ब्रिटिश और अमेरिकन का नहीं है। कुछ शब्द मैंने आपको बता दिए ऐसे वाले जो नाउन और वर्ब का डिफरेंस रखते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। तो अगला पॉइंट है आपका कॉमनली कंफ्यूज वर्ड से रिलेटेड। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो कि एक जैसे दिखते हैं, है ना, होमोनिम्स, होमोफोन्स आप सुनते होंगे। तो ऐसे शब्दों को आपने अलग से याद करना है। इनकी मैंने आपको पीडीएफ भी दी हुई है, जैसे कि एडवर्स, अवर्स है, प्रिंसिपल और ये वाला प्रिंसिपल, इनके मीनिंग में भी डिफरेंस होता है, इनकी स्पेलिंग तो डिफरेंट है ही, इनके मीनिंग में भी डिफरेंस है। तो मैंने पूरी की पूरी शीट दी हुई है, आप Telegram channel Tarun Grover English से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने पढ़ाया भी हुआ है, वोकैबुलरी की क्लासेस का लिंक भी दिया हुआ है, आप इनको देख सकते हैं, इनको लिख लिख के याद करें, डेफिनेटली आपकी मदद करेंगे ये वर्ड्स, ठीक है। क्योंकि आते हैं ये वर्ड्स एग्जामिनेशन के अंदर, बहुत देखने को मिलते हैं, बहुत बेसिक वर्ड्स हैं सारे के सारे। तो पूरी लिस्ट है, अच्छे से सारे शब्दों को याद करें, क्लियर। अलग से बिल्कुल एक्स्ट्रा एफर्ट डालना है इनके ऊपर, क्योंकि ऑलरेडी कंफ्यूजिंग है ना यार, इसलिए, ठीक है। चलो अगला है राइट रेगुलरली। देखो मैंने क्या कहा था आपको, जब हम शब्द लिखते नहीं है ना तो हम मन हम मन ही मन में जब रखते हैं तो हमको लगता है कि हमें शब्द आता है, लेकिन जैसे ही लिखने लगते हैं तो शब्द भूल जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप जब तक लिखेंगे नहीं तब तक आपको पता नहीं लगेगा कि आपको कौन से शब्द में दिक्कत है और कौन से में नहीं है, क्योंकि मन ही मन में रखेंगे तो सब कुछ आपको लगेगा आता है मुझे, हाँ आता है, हाँ आता है, लेकिन जब लिखने लगेंगे तो पता लगेगा हाँ भाई इस वाले शब्द में गलती है। तो सबसे पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना है, और वो कैसे होगा, लिख लिख के। तो लिखने की आदत डालें, कुछ भी लिखें, आप अपने बारे में लिखें, जनरल राइटिंग करते हैं वो करें, ऐसे लिखें, लेटर लिखें, या फिर कोई न्यूज़पेपर का आर्टिकल पढ़ लें, उसको अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करें, अच्छे वर्ड्स को यूज़ करें ताकि स्पेलिंग का आपको पता लगता रहे। एम एस वर्ड में लिखें खासतौर पर, नीचे रेड लाइन आ जाती है कि ये वाली स्पेलिंग आपने गलत लिखी है, ठीक है। उसमें अगर जब जब लिखने लगे तो ऑटो करेक्ट एक बार ऑन कर लेना, वैसे तो ऑफ रखने के लिए बोला है मैंने, लेकिन जब आपको चेक ही करना हो कि कौन सी गलत है कौन सी सही है तो उस पर्टिकुलर टाइम के लिए ऑन कर लेना, नीचे लाल लाइन आ जाती है, है ना। तो लिखें, जब तक लिखेंगे नहीं तब तक आपको पता लगेगा नहीं। और जैसे ही आपको पता लग जाए कि इन शब्दों में मुझे दिक्कत आती है तो अलग से अपनी एक लिस्ट भी बनाएं, create your own difficult to spell list, जिनकी स्पेलिंग को लिखना बड़ा मुश्किल है, अलग से एक छोटी डायरी ले आएँ, इस टाइप की ले आएँ, इस वाले टाइप की डायरी ले आएँ, ठीक है, छोटी सी। तो उसमें जो जो मुश्किल वर्ड हैं जो एक जैसे हैं उनको एक कैटेगरी में डालें, है ना, अलग अलग कैटेगरीज बना दें, तो आपको समझ में आ जाएगा इसको इस कैटेगरी में डालना है, इसको वो वाली कैटेगरी में डालना है। तो लिस्ट जब तक नहीं बनाएंगे तब तक इंप्रूव नहीं होगा, क्योंकि आप सारा होश पोश कर देंगे, है ना, वो वाले शब्द भी जो आपको आते हैं जो नहीं आते हैं उनको सबको मिक्स कर देंगे तो दिक्कत हो सकती है। तो अलग से एक डायरी होनी चाहिए जिसमें आपकी नज़र बार बार उस पर जाए और आप रिवाइज भी कर सको, क्योंकि रिविज़न आपको करने का तभी मन करेगा जब पर्टिकुलर वर्ड्स आपके सामने होंगे, हाँ इन्हीं वर्ड्स में मुझे दिक्कत है, तो तब पढ़ने का मन भी करेगा। अलग से अपनी एक लिस्ट बनाएं। और उसके बाद आखिरी जो सजेशन है वो ये है, repetition is the mother of all learning.
जो शब्द दिक्कत आपको कर रहा है उसे दस बार लिखें, बीस बार लिखें, बोल बोल के लिखें। जिस भी वर्ड में दिक्कत आ रही है, जहां मौका मिलता है वहां लिखने की उसको कोशिश कीजिए। जब भी आपको लगता है कि ये वर्ड की स्पेलिंग में आपको दिक्कत आती है और पढ़ते पढ़ते आपकी नज़रों के आगे आ गया, वहीं रुकें अपना मतलब ऑफ कोर्स आर्टिकल रीड करने के बाद, और उस वर्ड को फिर लिखें। दो बार लिखें, पांच बार लिखें, दस बार लिखें, जितनी बार लिख सकते हैं लिखें, क्योंकि कोई भी चीज़ रिपीटिशन से आती है। छोटे होते थे तो साइकिल चलाते थे हम लोग, पहले पैडल भी नहीं लगता था और बैलेंस भी नहीं बनता था, लेकिन रिपीटिशन से इस हद तक आप आगे कि हाथ छोड़ के भी साइकिल चलाने लगे। यस और नो? तो रिपीटिशन के बाद ही हम लोग एक्सपर्ट बनते हैं। वो जो वर्ड है सबकॉन्शियस लेवल पे हमारे सरफेस पे ऐसे आ जाता है, दिमाग के सरफेस पे, कि आप भुलाए भी नहीं भूल सकते हैं उसे, ठीक है। और आखिरी में बस यही कहना चाहूँगा, अगर फिर भी कोई दिक्कत आ रही है लैंग्वेज में स्पेलिंग के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं मुझे आपको क्या दिक्कत है। और ये जो टिप्स मैंने आपको बताई है इनको इंप्लीमेंट कीजिए, डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा। पीडीएफ चाहिए इस वाली क्लास की तो Telegram channel Tarun Grover English join कर लीजिए, वहाँ पे आपको मैं वो कॉमनली कंफ्यूज वर्ड्स की भी पीडीएफ आपको दे दूंगा। और बाकी बस मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अपना ध्यान रखिए। I hope session अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार, गुड बाय।